हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। स्वागत है सबका इन्फोबैट चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका बेयर, स्वागत कर रहा हूं दोस्तों। दोस्तों आज बात करने वाले हैं Eicher Motor के बारे में। इससे पहले मैंने पीवीआर का वीडियो भी डाला हुआ है, नहीं देखा होगा तो जरूर देख लीजिएगा, काफी इंटरेस्टिंग है। आज बात करने वाले हैं Eicher Motor के बारे में। ये स्टॉक में काफी बढ़िया बढ़िया खबर निकल करके आ रही है दोस्तों, और स्टॉक बहुत ही सस्ते में मिलने जा रहा है आपको। टारगेट बहुत लंबा है, बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस ने इसका टारगेट 3000 से लेकर 3200 तक देकर के रखा हुआ है आने वाले 3 से 4 महीने के लिए। लेकिन कब खरीदना सही रहेगा, क्योंकि आयशर अभी भी गिर रहा है। लगभग ये स्टॉक 2300 के रेंज तक पहुंच चुका है। अब खरीदे या रुक जाए या थोड़ा और ऊपर जाने दे, क्योंकि काफी बड़े लोगों ने कहा हुआ है कि गिरती हुई छुरी को ना पकड़ा जाए, never catch a falling knife. तो क्या करना चाहिए Eicher Motor में, उसके बारे में बात करने वाले हैं। पहले आपको लेकर के चलता हूं दोस्तों, देखते हैं मार्केट किस तरह का रहा, वो देखना बहुत ज्यादा जरूरी रहता है। मैं हमेशा बताता हूं आपको, 3,40,000 की क्वांटिटी ट्रेड हुई थी, जिसमें से 90,000 की डिलीवरी उठाई गई थी। लगभग 25% से ज्यादा का माल यहां पर उठाया जा चुका है। इससे एक सिग्नल आपको बिल्कुल मिलता है कि माल उठना शुरू हो चुका है। वैल्यू देखिएगा, स्टॉक टिकट का जो अमाउंट है वो लगभग 2400 के आसपास, 2400 के आसपास अभी दिखाई दे रहा है। यहां पर अगर माल उठाया जाना शुरू हुआ है तो एक अंदाजा आप लगा सकते हो, कहीं ना कहीं बॉटम, यानी कि कहीं ना कहीं सपोर्ट, बॉटम शायद गलत वर्ड होगा, सपोर्ट यहां पर नीचे दिखाई दे रहा है। तो क्या है, हम लोग देखते हैं, प्रैक्टिकली चलते हैं चार्ट पे, वो समझते हैं। देखिए दोस्तों, ऑलरेडी स्टॉक जो है ये ओवरसोल्ड के रेंज में पहुंच चुका है, 31 ये हो चुका है आरएसआई की तरफ से। इसका इनकम भी काफी अच्छा था, मोमेंटम दिखाई दे रहा था, बिजनेस बढ़ रहा था। यहाँ पर लॉकडाउन की न्यूज से कहें या फिर करेक्शन कहें, स्टॉक में वापस से आ चुका है। और यहाँ पर जो है ना दोस्तों, ये पहुंच चुका है अपने बॉटम पे, यानी जहां पर इसका स्प्लिट हुआ था। अगर आपको याद है, इसका स्प्लिट लगभग 2200 2300 के रेंज पे ही हुआ था। यहाँ पर हमें स्प्लिट दिखाई दे भी रहा है। यहाँ पर देखिएगा, एक का 10 किया था इन्होंने, तो यहाँ पर ये ऑलरेडी पहुंच चुका है, यहाँ पर बॉटम भी टच कर चुका है, देखिएगा। तो ये मेरे ख्याल से 2300 के आसपास ये सपोर्ट ले लेगा और एक तगड़ा सपोर्ट है। यहीं से हमें वो बाउंस बैक मिला था जो हमें 3000 के लेवल तक पहुंचा चुका था। तो ये बाउंस शायद वापस यहाँ पर भी हो सकता है, या फिर यहाँ पर पॉसिबली एक डबल बॉटम भी बन सकता है। अगर आप डबल बॉटम समझते हो तो ये डबल बॉटम भी बना सकता है। ये बॉटम ऑलरेडी बन चुका है, यहाँ पर अगर ये बॉटम बना देता है तो क्रॉस लाइन पे हमें डबल बॉटम देखने को मिल सकता है। और उसके बाद ये स्टॉक डेफिनेटली यहाँ से मूव ऑन करेगा और ये जो बड़ा रेसिस्टेंस यहाँ पर लगा रखा हुआ है 2700 का, इसको ये ब्रेक कर जाएगा। दो हज़ार, माफ कीजिएगा, 2800 के आसपास का, तो इसको ये डेफिनेटली ब्रेक कर देगा। काफी लोगों का बाइंग मेरे ख्याल से 2800 से लेकर 2600 के बीच में ही है, तो वो लोग भी अगर एवरेज करना चाहते हैं तो 2300 के बाद जब स्टॉक ग्रीन कैंडल लगा दे, मोमेंट दिखा दे, मोमेंट यानी वो बाउंस बैक का कंफर्मेशन आपको दे दे। देखिए वन कैंडल लगने के बाद बाउंस कंफर्मेशन नहीं होता है, दो कैंडल लगने दे, तीसरी कैंडल अगर रखती है तो वो और भी बेटर हो जाता है। कंफर्मेशन आना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप थोड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो आप सेकंड कैंडल पे बिल्कुल ले सकते हो, लेकिन फर्स्ट कैंडल में कभी सजेस्ट नहीं करता हूं। First candle with heavy volume और अगर आरएसआई भी बाउंस बैक दिखाता है तो यहाँ पर शायद जो लोग रिस्क लेना पसंद करते हैं वो यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। बट मेरा सजेशन हमेशा सेकंड कैंडल पर ही होता है, तो उस पर जरूर ध्यान दीजिएगा। 2300 का बॉटम, 2300 का सपोर्ट ये डेफिनेटली लेगा। और यहाँ पर जैसे मैंने कहा आपको न्यूज है, देखिए यहाँ पर इकमे ने भी आपको एक चीज बोली हुई कि 3100 का टारगेट जो है वो Eicher Motor को दिया गया है। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर नहीं, आज की ही न्यूज है, तो डेफिनेटली ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट बन जाता है यहाँ पर खरीदारी के लिए। बट खरीदे तो पूरा एक साथ ना खरीदे, इंतजार कीजिए 10, 15, 20 ऐसे जिस तरह से अपनी कैपेसिटी हो उसको लॉट में डिवाइड कीजिएगा और लॉट वाइज यहाँ पर खरीदारी कीजिएगा। 2300 से 2500 तक आप आराम से खरीदारी कर सकते हो। उसके ऊपर बनता है इंतजार, एवरेज भी बेटर हो जाएगा और इंतजार भी थोड़ा छोटा हो जाएगा। मेरे ख्याल से 2 या 3 महीने तक का ये इंतजार हो सकता है, possibly, I am not sure. But अगर बाउंस बैक मिल जाता है तेजी से तो आपको तो पता ही है हफ्ते भर की भी बात हो सकती है। तो ये था Eicher Motor के ऊपर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू। वीडियो अच्छा लगा है लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और टेलीग्राम अभी तक ज्वाइन नहीं किया है दोस्तों तो टेलीग्राम भी जरूर ज्वाइन कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।